अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद पचहत्तर दिन देश के लिए महाअभियान चलाने की शुरुआत कर रहा है, जिसे लेकर एमपी न्यूज के साथ एक्सक्लूसिव बातचीत करते हुए ABVP की राष्ट्रीय महामंत्री निधि त्रिपाठी ने युवाओं से इस महाअभियान से जुड़ने की अपील की। देखिए ये खास बातचीत।
पिछहत्तर दिन देश के नाम, इस नाम से एक विस्तारक योजना अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद शुरू करने जा रहा है और इसके लिए युवाओं को जुड़ने का आह्वान किया जा रहा है। मेरे साथ बातचीत के लिए इस समय मौजूद हैं अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की राष्ट्रीय महामंत्री निधि त्रिपाठी जी। निधि जी, किस तरह की ये योजना है और क्या युवाओं को किस तरह से जोड़ा जा रहा है?
जिस प्रकार से स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव अभी मन रहा है, हमारे देश की स्वाधीनता के पचहत्तरवें वर्ष में हमने प्रवेश किया है, तो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद देश के युवाओं से आह्वान कर रही है कि वो पचहत्तर दिन देश के लिए ये देते हुए अपना अपना पूरा का पूरा समय देश के लिए दें, जिसमें देश में विभिन्न प्रकार की जो समस्याएं व्याप्त हैं, जैसे पर्यावरण से रिलेटेड समस्या है तो उसका अध्ययन करना, उसके समाधान के लिए किस प्रकार से युवा आगे आ सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा पौधारोपण कराना है या फिर प्रकृति के लिए काम करना है, उसमें कैसे देश का युवा अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकता है। साथ ही साथ जब आप पचहत्तर दिन देश के लिए देंगे तो देश के ऐसे स्वतंत्रता सेनानी, जिन स्वतंत्रता सेनानियों की गाथाएं अभी तक लोगों की वीर गाथाएं सामने नहीं आ पाई हैं, तो उनकी वीर गाथाएं भी समाज के आगे लेकर के आने में वो किस प्रकार से अपना सहयोग दें, ये सब सुनिश्चित करते हुए विद्यार्थी परिषद पचहत्तर दिन देश के लिए अल्पकालीन विस्तारक योजना चलाएगी।
जी, आपने बताया, लेकिन एक गांव-एक तिरंगा अभियान, ये भी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने ये अभियान चलाया था। इस तरह इस अभियान को किस तरह किस तरह की सफलता मिली है?
आ, मुझे बहुत प्रसन्नता है कि एक गांव-एक तिरंगा अभियान के तहत जब विद्यार्थी परिषद पूरे देश भर में एक लाख नौ हज़ार चार सौ स्थानों तक तिरंगा लहराने के लिए गई, तो उन स्थानों पर सिर्फ ABVP के कार्यकर्ता ही नहीं थे, बल्कि उन स्थानों पर वहां के गांव के बस्तियों के लोगों की सहभागिता भी सुनिश्चित हुई। तो ये अभियान सिर्फ विद्यार्थी परिषद का अभियान नहीं, बल्कि भारत का अभियान, भारत के जन जन का अभियान बनकर के सामने आया है। बहुत खुशी है, बहुत सारे ऐसे अनुभव भी सुनने में मिले जहां पे ध्वजारोहण करने विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता गए, बट वहां पर मिठाई का वितरण करना हो, ध्वजारोहण के लिए पोल की व्यवस्था करनी हो, फूल सजाना हो, वहां पे सांस्कृतिक कार्यक्रम करना हो, वहां भाषण देना हो, सब कुछ करने वाले गांव और बस्तियों के लोग थे। तो ये अभियान अब मात्र ABVP का अभियान नहीं, बल्कि जन जन का अभियान बन चुका है।
निधि, आपने बात की, आप दिल्ली से आई हैं, लेकिन आप जिस जगह हैं मध्य प्रदेश में हैं। मध्य प्रदेश के अभी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा था पंद्रह अगस्त को कि हम एक लाख युवाओं को हर महीने रोजगार देंगे, लेकिन अभी जो कल घटना हुई है, युवा रोजगार के लिए आए लेकिन उनको लाठी खाना पड़ी। आप कितनी सहमत हैं युवाओं के साथ जो जिस तरह की नाइंसाफ़ी हुई है उसको लेके?
देखिए, किसी भी शांतिपूर्ण प्रदर्शन पर लाठीचार्ज करना ये बहुत ही ज़्यादा निंदनीय घटना है और मैं इसकी निंदा भी करती हूँ, क्योंकि यदि शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन हो रहा है तो लाठीचार्ज करना कतई उचित नहीं होगा और युवा अपनी मांग को लेकर के, जायज़ मांग को लेकर के ग्राउंड पर उतरे हुए हैं, तो उन्हें न्याय मिलना चाहिए, जल्द से जल्द उनको रोजगार दिया जाना चाहिए और रोजगार सरकार सुनिश्चित करे, ऐसी हमारी मांग भी।
आपने ये बात कही है, लेकिन क्या आप इस संदर्भ में आप मुख्यमंत्री से मुलाकात करेंगे क्या?
देखिए, आगे की योजना तो आपस में सभी से चर्चा करते हुए, कार्यकर्ताओं से बात करते हुए ही सुनिश्चित हो पाएगी, तो अभी उसके ऊपर कुछ बोलना थोड़ा मुश्किल होगा मेरे लिए।
आप अभी जन आशीर्वाद यात्रा निकल रही है ज्योतिरादित्य सिंधिया की, मालवा में निकल रही है, तीन केंद्रीय मंत्री भी निकले हैं, तो आपका क्या मानना है किस, और चूंकि ओबीसी आरक्षण को लेके, चूंकि मुद्दा ये है कि ओबीसी आरक्षण को लेके आपको भी मालूम है कि लोकसभा राज्यसभा में ओबीसी आरक्षण को लेके हुआ और मध्य प्रदेश की जो सरकार है ये भी ओबीसी आरक्षण को लेके आगे बढ़ रही है, आपका क्या मानना है ओबीसी आरक्षण एक जातिगत राजनीति हो गई शुरू क्या?
देखिए, कुछ लोग ऐसे हैं जिनको देश हित नहीं, जिनको जनहित नहीं, बल्कि अपनी राजनीति दिखती है, और वो कुछ लोग ऐसे ही हैं जो राजनीति से प्रेरित होकर के देश को लगातार बांटने का काम करते हैं। तो विद्यार्थी परिषद भी ऐसे ओबीसी आरक्षण के समर्थन में है, जो उनको मेडिकल कॉलेजेस में आरक्षण दिया गया है, विद्यार्थी परिषद उसका स्वागत करती है, हम उनके समर्थन में हैं। जो लोग राजनीति करने वाले लोग हैं उनको समय समय पर जनता जवाब देती आई है और आगे भी जवाब देती रहेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये थी हमारे साथ ABVP के राष्ट्रीय महामंत्री निधि त्रिपाठी जी। इनका साफ तौर पर मानना है कि भोपाल में जिस तरह से युवाओं पर जो लाठीचार्ज हुआ था वो गलत हुआ था और जो राज्य सरकार है वो युवाओं को जो न्याय संगत उनको रोजगार मुहैया करा सके। भोपाल से वीडियो जर्नलिस्ट सुशील यादव के साथ Rakesh Sharma, M P news T V, Bhopal.